दोस्तों नमस्कार। ईडी ने अदालत को यह बताया है कि हमारी इन्वेस्टिगेशन में कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हैं। प्रॉब्लम्स की सबसे बड़ी वजह यह है कि जो भी मोबाइल फोन इस्तेमाल किए गए थे साउथ ग्रुप के साथ लीकर पॉलिसी बनाते समय, जो भी बार्गेनिंग हुआ था, जो भी ट्रांजैक्शंस थी, जो भी डिस्कशन हुए थे, वो सारा का सारा डिजिटल माध्यम से हुआ था। उसमें बहुत सारे व्हाट्सएप चैट होंगे, ईमेल्स होंगे, दुनिया भर के बाकी कम्युनिकेशन डिटेल्स होंगे। कब किसने किसको किस बात के लिए फोन किया, क्या मैसेज आया, क्या रिस्पॉन्स आया, क्या उस पर रिएक्शन था, ये सारी की सारी बातें मोबाइल में रिकॉर्ड होंगी। इसीलिए बहुत सारे व्हाट्सएप चैट भी इस पूरी इन्वेस्टिगेशन का हिस्सा हैं। लेकिन इन पूरे मोबाइल फोन्स में एक बहुत खास बात है और यही कारण है कि केजरीवाल साहब अपने मोबाइल फोन का नम, जो पासवर्ड है वो ईडी के साथ शेयर नहीं कर रहे हैं। अब वो क्यों नहीं कर रहे हैं, क्या मजबूरियां हैं, आज हम इसकी चर्चा करेंगे। आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है कि आप इस वीडियो को शेयर करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, ईडी ने यह कहा है कि जो केजरीवाल साहब के मोबाइल जब्त किए गए हैं वो उसका पासवर्ड नहीं दे रहे हैं। अब केजरीवाल पासवर्ड क्यों नहीं दे रहे हैं? बहुत सिंपल बात है कि साहब उस तिजोरी के अंदर बहुत माल रखा होगा या कुछ ऐसे दस्तावेज होंगे जो बहुत आपत्तिजनक होंगे या ऐसी कुछ पर्सनल फाइल्स होंगी जो जनता के बीच में आई तो शायद केजरीवाल साहब का पूरा का पूरे चरित्र पे क्वेश्चन लग जाए, या ऐसे भी उसमें डॉक्यूमेंट हो सकते हैं जिससे पूरा लीकर घोटाले का पर्दाफाश हो जाए। और इंपॉर्टेंट चीज क्या है, अब तो पन्नू ने अमेरिका से बैठ के ये बोल दिया है कि खालिस्तान ग्रुप्स ने भी 16 मिलियन डॉलर केजरीवाल को दिए हैं। तो एक तरफ 100 करोड़ की चर्चा हो रही है शराब को लेके, आतंकवादी संगठन ये बोल रहे हैं कि 16 मिलियन तो हमने भी दिए हैं केजरीवाल को अपना काम कराने के लिए। अब सवाल ये है कि ये सारी चीजें याद तो रहेंगी नहीं, कहीं ना कहीं तो इनका लिखा पढ़ी होगा, पहली बात। दूसरा, आज की दुनिया में जैसा हमें पता है कि ना तो आतंकवादी संगठन बैंकिंग सिस्टम का इस्तेमाल करते हैं, ना वो बोरी भर के अमेरिका से डॉलर यहां लाए होंगे और बांटे होंगे किलो के हिसाब से या काउंटिंग करी होगी। दूसरी तरफ जो साउथ लॉबी है उसने भी कैश ट्रांसफर खुद नहीं किया होगा, हवाला के माध्यम से किया होगा या किसी और माध्यम से किया होगा।
मेरा ये मानना है कि आज की तारीख में जिस तरह से क्रिमिनल्स ऑपरेट करते हैं, उनमें काफी सारा प्रचलन है cryptocurrency को लेकर। अब सवाल यह है कि क्या केजरीवाल के मोबाइल में cryptocurrency या बिटकॉइन की डिटेल होगी? अगर केजरीवाल अपना पासवर्ड दे देते हैं तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि एक धन कुबेर की चाबी इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज के हाथ में लग जाए और पता लगे कि केजरीवाल का कहां-कहां पे कितना-कितना पेमेंट बाकी है या कहां-कहां उन्होंने इन्वेस्टमेंट कर रखा है, किस-किस रूप में कर रखा है। और ऐसा तो नहीं है कि ये पन्नू से जो पेमेंट आया था वो बिटकॉइन के रूप में आया था, या साउथ ग्रुप ने बिटकॉइन इस्तेमाल किए थे, या किसने किसको कब कहां कितना पैसा दिया, इसका लेखा जोखा है। आज की तारीख में यह समझना बहुत जरूरी है दोस्तों, क्योंकि जब हम बात कर रहे हैं कि जो ई में अपना मोबाइल का जो पासवर्ड केजरीवाल नहीं दे रहे हैं, तो मुझे शक है, मेरे पास प्रूफ नहीं है, मुझे शक है कि जब दो तीन चीजों को हमें जोड़ना होगा। पहला, केजरीवाल अपने मोबाइल का पासवर्ड नहीं दे रहे हैं। दूसरी तरफ आम आदमी पार्टी के लोग ये कह रहे हैं कि आज तक कहीं से कोई फूटी कौड़ी नहीं मिली, ना उनको किसी तरह का कहीं से कैश मिला। अब सवाल यह है कि पन्नू बोल रहा है 16 मिलियन डॉलर मैंने दिए हैं, साउथ लॉबी बोल रही है 100 करोड़ मैंने दिए हैं, लेकिन वो पैसा दिख नहीं रहा। 45 करोड़ के आसपास का हिसाब किताब शायद गोवा में मिल गया, बाकी सारे खर्चे मिला लें तो करीब 120 128 करोड़ के आसपास शायद ईडी कह रही है जो उन्होंने ट्रेस कर लिया है। लेकिन यहां तो 250-300 करोड़ का हिसाब किताब अगर मैं पन्नू और साउथ ग्रुप का जोड़ लूं तो 100 और प्लस 120-30 करोड़ पन्नू के द्वारा, तो करीब सवा दो सौ, ढाई सौ करोड़ का हिसाब तो सामने सामने है, दो पार्टियों ने दिया है। बाकी किसने क्या क्या दिया, वो अलग अलग टेंडरों में किसको किसको कितना मिला, ये जांच का विषय है जो आगे होती रहेगी। अब सवाल ये है कि ये 250 करोड़ रुपए में से अगर 45 करोड़ का हिसाब मिल गया और 120-30 करोड़ की अगर मान लीजिए ट्रेसेबिलिटी हो गई, तो बाकी 100-150 करोड़ कहां गया? आज मुद्दा इस बात का है। मेरे को हिंच ये है कि कहीं ना कहीं cryptocurrency का भी इस्तेमाल किया होगा, गोल्ड का भी इस्तेमाल किया होगा, क्योंकि ये दो चीजें मैनेज करना बड़ा आसान है। आप कहीं प्रॉपर्टी खरीदेंगे तो आपको रजिस्ट्री कराना होगा, दुनिया भर के कागज लगते हैं, मुश्किल है। गोल्ड आसान है, आप गोल्ड कहीं से खरीद के अपने बैग में भर के इधर उधर आप मूव कर सकते हैं जहां पे आपको कैश की जरूरत हो, और गोल्ड आप दोबारा ओपन मार्केट में और एक्सचेंज में दोनों में बेच सकते हैं।
cryptocurrency उससे भी आसान है। और फायदे क्या है cryptocurrency के? सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि cryptocurrency के बीच में कोई इंटरमीडिएटरी नहीं है। आपको जिसको देना है सीधा उसके अकाउंट में, जन धन अकाउंट का कॉन्सेप्ट है, भारत सरकार भेजती है, किसान के खाते में या गरीब के खाते में पहुंच जाता है। इसी तरह से जब रिश्वत का पैसा है, जिसने भेजना है दुनिया के किसी कोने में, वो वहां से भेजेगा सीधा आम आदमी के या केजरीवाल के या किसी और के, जिसका अकाउंट का डिटेल दिया होगा उसमें डायरेक्ट पहुंच जाएगा। कोई बैंकिंग सिस्टम बीच में नहीं आता, ना उसको इनकम टैक्स ट्रैक कर पाएगा, ना आरबीआई ट्रैक कर पाएगी, ना कोई इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज ट्रैक कर पाएगी। लेकिन ट्रांजैक्शन हो गया, पैसा पूरा हो गया, पहली बात। दूसरा, अगर रिश्वत मिल भी गई और उसको मुझे भारत में नहीं रखना है, कुछ और मुझे एसेट्स खरीदने हैं बाहर, तो केजरीवाल या जो भी व्यक्ति इस कैश को मैनेज कर रहे होंगे, उन्होंने वो पैसा किसी और को विदेश में ट्रांसफर कर दिया होगा। वहां पे भी ना आरबीआई पिक्चर में आएगा, ना टैक्स डिपार्टमेंट पिक्चर में आएंगे, ना बैंक पिक्चर में आएगा और काम हो जाएगा। इसीलिए जितने भी अपराधी हैं वो cryptocurrency का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि सेंट्रलाइज नहीं है, ये पूरा डिसेंट्रलाइज सिस्टम है, इसलिए आप उसको ब्लॉक भी नहीं कर सकते। मान लीजिए आप कहें कि मैं केजरीवाल का अकाउंट ब्लॉक कर देता हूं, तो आप क्या ब्लॉक करेंगे? cryptocurrency में केवाईसी जो है वो आरबीआई के पास नहीं है, तो आरबीआई चाह के भी उस ट्रांजैक्शन को ब्लॉक नहीं कर सकती। अब फॉरेन करेंसी में आपको ट्रांजैक्शन करना है तो आपको आरबीआई की परमिशन चाहिए, यहां तो परमिशन ले। जब आप cryptocurrency में डील करते हैं आपको किसी की परमिशन नहीं चाहिए। आप जिस भी करेंसी में डील कर रहे हैं, एक इंसान से दूसरे इंसान को जब आप भेजते हैं पेमेंट, आपको कोई आरबीआई की कंसेंट नहीं चाहिए, परमिशन नहीं चाहिए। इसका मतलब यह है कि ये पूरा का पूरा जो गोरख धंधा है ये बगैर किसी की नोटिस के पूरा हो सकता है। अगर आप चाहें कि हम cryptocurrency को बैन कर दें, सेंसर कर दें, सरकार ने कोशिश करी लेकिन वो आप कर नहीं पाए। इसका मतलब यह है कि अगर दो नंबर का पैसा, ब्लैक मनी, रिश्वत का पैसा, क्राइम का पैसा, जो क्राइम प्रोसीड है वो अगर कहीं cryptocurrency के रूप में है, आप उसको ब्लॉक नहीं कर सकते, आप उसको अटैच नहीं कर सकते, आप उसको सेंसरशिप नहीं कर सकते। आप सोचिए कि कितना शातिर गेम हुआ होगा कि आप cryptocurrency को कैसे अटैच करेंगे। इवन ईडी भी चाहेगी तो cryptocurrency को अटैच नहीं कर सकती। इसका मतलब रिश्वत का पैसा पूर्ण रूप से सुरक्षित है, ना आप उस पेमेंट को ब्लॉक कर पाएंगे। आरबीआई कहे कि हम cryptocurrency ब्लॉक करें, वो भी पॉसिबल नहीं। इसीलिए जितने भी बड़े क्राइम आज हो रहे हैं वो ज्यादातर लोग cryptocurrency का इस्तेमाल कर रहे हैं।
क्या केजरीवाल ने भी cryptocurrency का इस्तेमाल किया है? ये अपने आप में एक इन्वेस्टिगेशन का मुद्दा है। कोई नहीं बोलेगा, पार्टी में किसी को पता नहीं होगा, इवन शायद मनीष सिसोदिया को भी पता ना हो कि केजरीवाल ने किससे क्या डील करी। हो सकता है केजरीवाल की वाइफ को भी ना पता। ये इतना कॉन्फिडेंशियल सिस्टम है कि आप इसमें एनक्रोच कर ही नहीं सकते। फुल प्रूफ है, आपका पैसा किसी और के अकाउंट में नहीं जाएगा, आपको कोई सरकारी एजेंसी तंग नहीं कर सकती, आपको कोई भी तंग नहीं कर सकता। और इंपॉर्टेंट चीज ये है कि आप उसकी सारी डिटेल अपने मोबाइल में या लैपटॉप में रख सकते हैं। शायद यही कारण है कि केजरीवाल अपने मोबाइल का पासवर्ड नहीं देना चाह रहे हैं। अदरवाइज ऐसी क्या चीज है जो केजरीवाल साहब छुपाना चाह रहे हैं, क्योंकि वो तो खुद मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने तो शपथ ली थी कि मैं संविधान के हिसाब से काम करूंगा और जो भारत के कानून है उनको फॉलो करूंगा। अब कानून के हिसाब से इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज कह रही हैं कि आप इंफॉर्मेशन शेयर करिए, केजरीवाल कह रहे हैं मैं नहीं करता। ईडी कोर्ट गई कि आप इंफॉर्मेशन शेयर करवाइए। अब क्या कोर्ट अगर ये बोलता है केजरीवाल को पासवर्ड दें और वो अगर ये कहते हैं कि मैं भूल गया या मैंने किसी पर्ची पे लिखा हुआ था वो खो गई, उस स्थिति में क्या होगा? पहली बात। दूसरा, अगर कोर्ट ये कहता है इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज को कि आप केजरीवाल के मोबाइल फोन का साइबर सिक्योरिटी ब्रेक करिए और आप एक्सेस करिए, मान लीजिए एक्सपर्ट्स के माध्यम से जो आईबी है या बाकी जो इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज हैं वो उस सिस्टम को ब्रेक करती हैं, तो ये क्या गारंटी है कि केजरीवाल ये ना बोले कि साहब ये मेरे तो अकाउंट है नहीं, ये जानबूझ के ईडी ने या सीबीआई ने मेरे मोबाइल में प्लांट किए हैं मुझे फंसाने के लिए। केजरीवाल ये तर्क भी दे सकते हैं कि ये मेरा कोई लेना देना नहीं है, ये तो जानबूझ के इन्होंने मुझे फंसाने के लिए ये एक सॉफ्टवेयर लोड कर दिया है और ये जो सारी ट्रांजैक्शन है उनसे मेरा कोई लेना देना नहीं है, ये टेम्परिंग ईडी ने या सीबीआई ने या किसी थर्ड पार्टी ने करी है, ये मेरे अकाउंट्स नहीं। अब इंटरेस्टिंग चीज ये है कि आने वाले समय में अपनी जांच को आगे बढ़ाने के लिए और खासकर प्रोसीड्स ऑफ क्राइम को डिटेक्ट करने के लिए डिजिटल फुटप्रिंट जरूरी है। जो बार-बार आम आदमी पार्टी के लोग बोल रहे हैं कि साहब कोई कैश नहीं मिला, कोई मनी ट्रेल नहीं मिला, कैसे मिलेगा? क्या अगर आप cryptocurrency में डील कर रहे हैं, बिटकॉइन में डील कर रहे हैं, तो क्या आम आदमी पार्टी के प्रवक्ताओं को क्या वो ट्रेसेबिलिटी होगी? क्या वो कहेंगे कि लॉकर में पड़ा था? मुझे लगता है कि एक नया एंगल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज को और समाज को और कोर्ट्स को सोचना होगा कि अगर क्रिमिनल्स cryptocurrency यूज कर रहे हैं करप्शन के लिए, मनी लॉन्ड्रिंग के लिए, तो उस पर कैसे लगाम लगाई जाए। और इस इन्वेस्टिगेशन में अगर ट्रांजैक्शंस cryptocurrency के हुए हैं तो ये बात भी आपको समझनी होगी कि किसने पैसा दिया। हो सकता है कि पूरी मनी ट्रेल स्टेब्लिश ना हो, कोर्ट्स को ये बात भी ध्यान रखनी होगी। अगर पैसा दिया गया है और पैसा रिसीव हुआ है, अगर एक आदमी ये बोलता है कि मैंने दिया है और उसके फुटप्रिंट मैच करते हैं, जैसे संजय सिंह के केस में हुआ, सुप्रीम कोर्ट का ये मानना है कि अगर आपका ट्रांजैक्शन होता है तो मतलब करप्शन स्टैब्लिश हो गया। मनी ट्रेल मिले या ना मिले दैट इज सेकेंडरी, क्योंकि cryptocurrency के जमाने में शायद मनी ट्रेल पूरी तरह से स्टैब्लिश ना हो पाए। ये बात भी हमें समझनी होगी। दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या केजरीवाल ने cryptocurrency का इस्तेमाल किया होगा? जो भी रिश्वत का पैसा या ब्राइबरी का पैसा या ब्लैक मनी या पन्नू से जो कैश आया है, उस सबको मैनेज करने के लिए क्या आपको लगता है कि केजरीवाल और उनकी टीम ने cryptocurrency का इस्तेमाल किया होगा, या और कौन से मेथड इस्तेमाल किए होंगे? आप अपने अनुभव से कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। हो सकता है कि आपके विचारों से, आपके आइडियाज से इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज को कुछ मदद मिल जाए। और इस तरह के कन्वेंशन जो न्यू मेथड है, अनकन्वेंशनल मेथड है, इनको ट्रैक करने के लिए अगर आपका कोई अनुभव है कि इसको कैसे ट्रैक किया जा सकता है, कैसे cryptocurrency को ट्रैक करें या किस तरह से मोबाइल को एक्सेस करें जिसका उसका ओनर पासवर्ड ना शेयर करे और टेम्परिंग का भी आरोप ना लगे, इस स्थिति में इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज को क्या करना चाहिए? अगर आपके कोई सुझाव हैं कमेंट्स बॉक्स में जरूर लिखिए। मुझे लगता है कि सबके लिए एक ज्ञानवर्धक डिस्कशन होगा। आप इस वीडियो को शेयर करिए, इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि जिस तरह से नई टेक्निक, आईआईटी पास पढ़े लिखे लोग अगर क्राइम में इन्वॉल्व होते होंगे तो वो किस तरह की टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते होंगे या करना चाहेंगे या करेंगे, इसके बारे में अगर आपके कोई विचार हैं आप वो भी लिखिए, क्योंकि ये चर्चा जरूरी है। व्हाइट कॉलर क्राइम समाज में बढ़ रहा है, पढ़े लिखे लोग क्राइम कर रहे हैं, एजुकेटेड लोग क्राइम कर रहे हैं। एक तो था कन्वेंशनल तरीका मनी लॉन्ड्रिंग का, अब है नए तरीके। बहुत कुछ इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज को भी सीखना होगा, समाज को भी सीखना होगा, और सबसे इंपॉर्टेंट बात है कोर्ट्स को समझना होगा कि बहुत सारे आपके कानून आउटडेटेड हैं, वो टेक्नोलॉजी के हिसाब से नहीं बदले हैं। तो वहां पे सुप्रीम कोर्ट को बोलना चाहिए भारत सरकार को कि आप इन कानूनों को फास्ट ट्रैक बेसिस पे रिव्यू करिए ताकि इस तरह के क्रिमिनल्स गैप का फायदा उठा के बीच में से ना निकल जाए। आप अपने विचार कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। इस वीडियो को शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। फिर मुलाकात होगी एक और महत्वपूर्ण मुद्दे के साथ। तब तक वंदे मातरम।